ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज फिर पॉजिटिव मरीजों में हुआ इजाफा। कल तक पॉजिटिव मरीजों की तादाद 69 थी, जिसमें आज और 3 का इजाफा हुआ, जिससे तादाद 72 पर पहुंची है। रायबाग कुडची के 2 मर्द और एक खातून को कोरोना मुतासिर पाया गया। मर्दों की उम्र 50 और खातून की उम्र 30 बताई जा रही है। कुल 10 अफरादों को डिस्चार्ज भी किया गया है। और रायबाग कुडची के 3 मुतासिर मरीजों के साथ रियासत में मुतासरीन की तादाद 576 हुई है। पॉजिटिव मरीजों में हिरे बागेवाड़ी की 37, रायबाग कुडची के 21, संकेश्वर के 4, बेलगाम शहर के 7, येल्लूर पिरनवाड़ी बेलगुंदी से 1, कुल 72 के साथ बेलगाम रियासत में तीसरे नंबर पर है। जब मरीजों की तादाद बढ़ती है तो क्वारंटाइन लोगों की तादाद भी बढ़ती है। बेलगाम के मुख्तलिफ लॉजेस होटलों में इनके रखने का इंतज़ाम किया गया है, पर सवाल यह उठता है कि क्वारंटाइन लोगों को 14 या 28 दिन के बाद छोड़ कर आते हैं तो होम क्वारंटाइन में इन्हें रखा जाता है। घरों से बाहर निकलने के लिए मना किया जाता है। जब तक होटलों में इन्हें क्वारंटाइन किया जाता है तब तक तो खाना नाश्ता ठीक से मिलता है, लेकिन जब किसी को आप घर तक पहुंचाए, पहुंचाते हैं तब इनके खाने की ज़रूरी चीज़ें को कौन पहुंचाएगा? बाजार पूरी तरह से बंद है, गांव सील डाउन है। क्या हुकूमत जिन मोहल्लों से इन्हें वापस लाकर छोड़ देती है तो इनके जिंदा रहने के लिए खाने पीने का इंतजाम क्यों नहीं करती? ऐसा सवाल साबिक वज़ीर आला जगदीश शेट्टर को हिरे बागेवाड़ी के होम क्वारंटाइन लोगों ने पूछा। और रियासत कर्नाटक में 4 मई से ट्रांसपोर्टेशन शुरू किया जा सकता है और दीगर रियासतों में जो मजदूर जहां कहीं फंसे हैं उन्हें अपने गांव रवाना किया जाएगा। बेलगाम में भी जो मध्य प्रदेश राजस्थान के मजदूरों को इनके गांव भेज दिया जाएगा। बेलगाम शहर में जहां लॉकडाउन जारी है, पर दूसरी तरफ शहर के कुछ इलाकों में आम तौर पर बाजार में भीड़ नजर आती है। उस तरह की भीड़ देखी जा रही है, खासकर शाहपुर, वडगांव, अनगोल का कुछ हिस्सा, तिलकवाड़ी के इलाकों में लोगों की चहल पहल जारी है। क्या इंतजामिया इस पर तवज्जो देगी, ऐसा सवाल भी किया जा रहा है। बेलगाम और अतराफ में 3 मई के बाद तमाम फैक्ट्रियों को और कुछ कारोबार को शुरू किया जाएगा, पर सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का लाजिम इस्तेमाल करने होंगे, ऐसा मरकजी रेल मिनिस्टर सुरेश अंगड़ी ने फाउंड्री क्लस्टर मीटिंग में जताई, जिसमें ताजीर कारोबारी शरीक रहे। बेलगाम में अदालत की कार्रवाई भी 16 मई तक नहीं हो सकती, यानी कि 16 मई तक मुलतवी की गई है। कोरोना महामारी के चलते लॉकडाउन को मुलतवी करते हुए 16 मई तक बढ़ाया गया। बेलगाम अदालत भी तीन मई को शुरू होना था, पर बेलगाम ज़िला में बढ़ते मरीजों की तादाद के मद्देनज़र 16 मई को अदालती कार्रवाई शुरू होंगी, ऐसा बताया गया है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।